हेलो दोस्तों, मैं Angad sir E-Learning With Durgesh में आप सभी दोस्तों का वेलकम करता हूं, स्वागत करता हूं। दोस्त कल पिछली क्लास में हमने रिमाइंडर थ्योरम पढ़ा था, आप देखे होंगे कितने आसान तरीके से आप लोग शेषफल प्रमेय को निकालने में सक्षम थे। आज हम जो क्लास करेंगे दोस्त, यह करेंगे दहाई का अंक निकालना। हालांकि आप लोगों के लिए एक बार नया हो सकता है दहाई का अंक निकालना, इसलिए परेशान होने की जरूरत नहीं है। मैं आराम से समझाने का प्रयास, थोड़ी सी लंबी क्लास हो सकती है तो प्रयास रहेगा कि आज आप लोग समझ पाए। अभी तक तो इकाई का अंक निकालना आप लोग जानते थे, तो इकाई का अंक तो तुरंत आप निकाल लेते थे। इस टॉपिक को मैं कल भी पढ़ा सकता था, इसलिए नहीं पढ़ाया कि रिमाइंडर थ्योरम के साथ यह जुड़ जाता तो थोड़ा कठिनता बढ़ जाती, ठीक है। इसीलिए मैंने सोचा कि आज वाली क्लास में हम दहाई के अंक को समझेंगे। <clears throat> आप देखिए भाई, पहले तो लास्ट अंक कौन कौन से आ सकते हैं, कुछ नियम जानते हैं पहले। देखो लास्ट अंक क्या करते हैं बच्चे, लास्ट अंक जो आप यूनिट निकालते हैं तो लास्ट अंक में आपके पास या तो जीरो आ सकता है, या तो एक आ सकता है, या तो दो आ सकता है, या तो तीन आ सकता है, या तो चार आ सकता है, या तो पांच आ सकता है, या तो छह आ सकता है, या तो सात आ सकता है, या तो आठ आ सकता है, या तो नौ। इससे ज्यादा तो कुछ आने वाला नहीं है। लेकिन दहाई के अंक की बात जब आप करते हो, देखो जब दहाई के अंक की बात आप करते हो तो दो बात दिमाग में रखना कि भाई इकाई तो हमको नहीं निकालना है, पहली बात इकाई तो आपके पास उसका स्क्वायर ही निकलेगा, लेकिन जो दहाई का होगा अब तक हमको यह बात निकालनी है। इस बात को मैं ऐसे लिखता हूं, हमको यह बात तो पता, यह बात निकालनी है। ये होता है दहाई का अंक, दहाई का। यदि यह वाली बात दहाई का अंक होती है बच्चे, तो एक बात बताओ, अब तक हमको आसानी तो यह होती थी भाई इसका इकाई का अंक मैं निकाल लेता था, अब मुझे दहाई के अंक की बात, तो एक एक कॉन्सेप्ट को समझते चलिएगा। कुछ चीजें जो नई हो सकती है आपके लिए तो आराम से मैं बताने का प्रयास भी करूंगा। देखिए कई बार दहाई का अंक पहले मैं लिया मान लो जीरो, क्या ले लिया जीरो। अब आप बताओ जीरो में अगर दो बार स्क्वायर करोगे तो लिखना चाहो तो जीरो जीरो लिखोगे। हमें केवल यहां पर दहाई के अंक से मतलब है। हमें पहले सवाल में जब हम पढ़े थे तो हमको इकाई अंक से मतलब था, अब हमें सवाल में किससे मतलब है बच्चे, केवल दहाई अंक से मतलब है। अगर इसके ऊपर मान लो जीरो का क्यूब भी आप करते हो तो तीन बार जीरो आएगा, लेकिन हमको तो दहाई से मतलब है तो केवल जीरो से मतलब है। यानी जीरो का नियम क्या कहता है, समझ बात आई?
ठीक है, ये तो रही बात किसकी, जीरो की। तो जीरो में तो आपको सिंपलिसिटी है कि कोई भी पावर हो यदि जीरो की तो आप क्या करोगे, अब चार बार लिखने से क्या फायदा, क्योंकि हमको तो निकालना है यहां से क्या है, दहाई का टेंथ वाला यूनिट निकालनी है। बोलिए क्लियर हो गई बात। चलिए, ये तो हुआ दस का नियम, इसका नियम हो गया दस का नियम, सॉरी जीरो का नियम। अब समझिए, अब समझिए बच्चे एक का नियम, किसका नियम समझेंगे, एक का नियम। अब बेसिक बात कुछ जानते हैं, फिर पहले समझो बात कि अगर एक के नियम का दहाई अंक देखना चाहते हो बच्चा तो देखो, जैसे मैं एक सिंपल सिटी लेकर समझाता हूं कि आप ग्यारह का स्क्वायर जानते हो, किसका जानते हो, ग्यारह। भाई एक का स्क्वायर करोगे एक ही मिलेगा, उसके सामने कुछ भी लगा सकते हो जीरो। लेकिन ग्यारह की बात मैं करता हूं तो मेरे पास ग्यारह का जब स्क्वायर किया तो बच्चे कितना आया जरा बताओ, एक सौ इक्कीस आया। तो अगर अब इकाई का अंक, मुझे दहाई का अंक निकालना है, इकाई का तो ये हो गया, दहाई का अंक जो है, दहाई का अंक दो आया, दहाई का अंक दो आया। समझिएगा बात बच्चे, यदि कंडीशन क्या बनी, इस एक को एक लिख दो और इस एक का इस दो में गुणा कर दो, तो दो एक का दो हो गया। ये आती बच्चे बाइनोमियल थ्योरम से है, किससे आती है, बाइनोमियल थ्योरम। लेकिन बाइनोमियल थ्योरम की आपको जरूरत नहीं है, इसलिए मैंने इसकी अभी चर्चा नहीं की, कभी करूंगा इस पे। बस आप जानते रहें कि यहां से प्रूफ करके निकाला जाता है ये चीजें। अब देखिए मेरे पास समझ में आया कि अच्छा ठीक है सर, तो अगर मान लो 21 का पावर, 21 का पावर कुछ मैं ले लूं, 112 ले लूं, इसमें दहाई का अंक क्या होगा, दहाई का अंक ज्ञात कीजिए। अब समझिएगा, यदि इसमें दहाई का अंक निकालना है तो भाई इकाई पर तो एक आएगा बच्चे, इकाई पर क्या आएगा, एक आएगा। दहाई निकालना है तो मैंने क्या समझाया, दहाई निकालना है तो मैंने कहा केवल इसका इसका मल्टीपल कर दो, तो दो दूना चार। बातें हो गई क्लियर, नहीं हुई तो कोई बात नहीं। तीसरा प्रश्न मैं एक ले लेता हूं, ले लो कोई भी प्रश्न ले लो आप। मान लो हमको कह दे 121 का पावर 1008 में, 1008 में दहाई का अंक निकाल दो।
दहाई का अंक क्या होगा? तो आप हमको बताइए, क्या यहां से एक हो जाएगा? एक, और इस आठ दुना सोलह, और सोलह में दहाई का अंक क्या हो जाएगा? बोलो, बात समझ में आ गई क्या? कितना सिंपल। ये दहाई का बात अभी एक का नियम बताया, पहले क्या बताया बच्चे मैंने? जीरो का नियम। एकदम आसान है, केवल समझते रहिए, मजा आ जाएगा आपको। जीरो का नियम मैंने बताया। अब बच्चा एक चीज तो मुझे यहां से दो बातें समझ में आई कि यानी जिन संख्याओं के लास्ट में हम एक बनाने में सफल हो जाएंगे तो सवाल आसान हो जाएगा। देख के समझो कि अगर एक तो एक लिखा ही मैंने और दो दुना चार कर दिया तो दहाई का अंक क्या हो गया? चार। अभी मैं सैकड़े पे बात नहीं कर रहा हूं, हजारों पे बात नहीं कर रहा हूं भाई। उस पहली क्लास में हालांकि अभी तक दहाई के अंक तक प्रश्न पूछा गया है तो दहाई का अंक जानते रहो। एक बार गलती से पूछ दिया गया था तो इसीलिए मैंने इसको ले लिया टॉपिक को कि आपको दहाई का भी बता दिया जाए, ठीक है। तो आप हमको बताओ यहां तक बातें समझ में आई नहीं आई तो एक सवाल और ले लो। चलो इसको हटा देता हूं। आप बताओ, कुछ भी ले लो यार, इससे नहीं मतलब है। लास्ट में एक है, एक ही आएगा, कितना आएगा? एक ही आएगा। और दो अट्ठे सोलह, तो दहाई का अंक कितना हो जाएगा? छह हो जाएगा। क्लियर हो गया? एक का नियम समझ में आया। अब बच्चे देखो एक का नियम कहां कहां और बन सकता है, तो मैं आपको बताता हूं। एक देखो तीन में भी बनता है और सात में भी बनता है और नौ में भी बनता है। ध्यान समझना बच्चे कहां कहां, रीजन क्या है समझाता हूं। जब आप तीन की पावर एक करोगे तो क्या पाओगे? तीन। ठीक। जब आप तीन की पावर दो करोगे तो क्या पाओगे? नौ। जब आप तीन की पावर तीन करोगे क्या पाओगे? सत्ताईस। लेकिन ज्यों ही बच्चा तीन का पावर चार करोगे क्या पा जाओगे? इक्यासी। इक्यासी का मतलब देखो क्या एक मिला क्या? यानी अगर तीन वाला सवाल कभी आपसे पूछे तो आपको पावर क्या बनाना है? चार। जब कभी तीन वाला प्रश्न आपसे पूछे तो पावर क्या बनाना है? चार। जैसे मैं बात कर लूं, अगर क्वेश्चन में आपसे पूछ दे तीन का पावर, तीन का पावर अड़सठ में दहाई का अंक क्या होगा? दहाई का अंक क्या होगा? अच्छा आप हमको बताओ सीधी सी बात कि मैं इसको क्या बनाने का प्रयास करूंगा, तीन पावर चार, क्योंकि देखो तीन पावर चार में एक मिलता है, तो तीन का पावर चार बना दिए तो चार से यहां भाग भी देना पड़ेगा, तो सत्रह चौका अड़सठ हो गया। अब तुम्हें लगता होगा अगर कुछ बच जाए तो उसकी चर्चा भी करूंगा, उससे मत परेशान। अब ये बच्चे सवाल क्या बन गया, यह बन गया इक्यासी का पावर कितना बन गया, सत्रह, बना कि नहीं भाई? अब इस एक की तो एक ही होगी, लेकिन आठ सत्ते छप्पन और छप्पन में दहाई का अंक क्या हो जाएगा, छह। बात हो गई समाप्त। तो तीन का नियम भी उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गई होगी। अगर मान लो जैसे कुछ लोगों के दिमाग में भी होगा अगर सर ये तीन पावर अड़सठ नौ के तीन पावर उनहत्तर तीन पावर सत्तर होता तो, तो तीन पावर सत्तर ही कर लो भैया, कर लिया। आप देखो बनानो तो तीन को पावर चार ही है, सत्रह चौका अड़सठ करना है, शेषफल कितना बचेगा, दो बचेगा, तो दो वाला यहां ले लो, दो वाला यहां ले लो, दो वाला यहां ले लो। ठीक बच्चे, अब देखो ये वाला बन गया इक्यासी का पावर सत्रह और ये तीन तरीक का नौ, यहां से एक हो गया और आठ सते छप्पन की छह हो गया, गुणे नौ, तो नौ एक का नौ और नौ छक चौवन की चार, तो यहां से दहाई का, दहाई का डिजिट क्या हो गया बच्चे, टेंथ डिजिट क्या हो गया बताओ, चार हो गया। सिंपल सी बात समझ में आ गई। यानी तीन का पावर किस पे साइक्लिसिटी देखो इसकी क्या होती है, तीन के पावर चार पर एक मिलता है। अब बच्चे दूसरी बात मैंने क्या किया, सात की, अब सात पे चर्चा कर रहा हूं। अब मैं किसमें चर्चा कर रहा हूं, सात पे। चलिए अब देखिए सात क्या कहता है कि अगर सात का पावर एक करूं तो सात मिलता है, सात का पावर दो करूं तो उनचास मिलता है, सात का पावर तीन करूं तीन सौ तिरालीस मिलता है, लेकिन सात का पावर चार करूं तो यहां लास्ट में कितना मिलता है बच्चे, एक। अरे भाई तीन सते इक्कीस करोगे ना, करना चाहो पूरा लिख दूं क्या, पूरा लिख देता हूं।
तीन सत्ते इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, दो तीस और सात त्रिक इक्कीस, दो चौबीस, चौबीस सौ एक होता है। अब देखिए, क्या इसके भी लास्ट में, क्या इसके भी लास्ट में बच्चा वन बचा क्या? तो यानी यहाँ पर भी क्या बनाना है आपको? पावर का चार बनाना है। पावर का कितना बनाना है बच्चे? चार। देखो, तीन में भी चार आपने बनाया, सात में भी भाग्यवश चार ही बनाना है। चर्चा नौ की भी मैं कर लेता हूँ, जिससे आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन दूर रहेगा, यहाँ से मैटर क्या हो सकता है। देखो, अगर नौ की पावर में एक करूँ तो नौ मिलता है, और नौ का पावर दो करूँ तो क्या मिलता है? इक्यासी। और हमें हर हाल में नौ की कंडीशन क्या बनानी है? वन बनानी है। आप देखिए, तीन में चार पावर करने पर कंडीशन पहुंचेगी, सात में चार पावर कर, करने पर एक पहुंचेगा, और नौ में दो का पावर करने पर एक पहुँच जाएँगे बच्चे। बोलिए क्लियर है? आप देखिए, सवाल मान लो कुछ भी बन सकता है, सवाल के लिए टेंशन मत लो, पहले तरीके को समझो, सवालें तो बनती रहती हैं। देखिए, जैसे मान लो मैं कह दूँ सात का पावर, सात का पावर कुछ भी ले लेता हूँ, सतहत्तर ले लेता हूँ, चलिए, मैं दहाई का अंक, दहाई का अंक ज्ञात कीजिए, दहाई का अंक ज्ञात कीजिए। अब देखिए, ये है आपका सात। आप हमको बताओ बच्चे, सात का कितना पावर बनाओगे? तो कहोगे सर चार ठो बनाएँगे और क्या बनाएँगे, तो बना दो। सात का पावर चार बनाओगे तो आप इसमें भाग दोगे चार से भाई, तो अट्ठारह चौक का बहत्तर, उन्नीस चौक छिहत्तर होता है, तो उन्नीस बार जाएगा, अरे हाँ या ना, उन्नीस बार जाएगा, हाँ या ना, ठीक, उन्नीस बार चला गया और से एक बच गया कितना, सात का पावर एक, अरे भाई उन्नीस चौक छिहत्तर और एक सतहत्तर, ऊपर का ये मिटाता हूँ, इधर लिख देता हूँ। अब देखो भाई, ये तो आप जान गए क्या होता है बच्चा, चौबीस सौ एक होता है। क्या होता है? क्या होता है? चौबीस सौ एक होता है। इसका पावर बच्चे कितना, उन्नीस और गुणा सात। अच्छा आप हमको बताओ, एक को तो एक लिखोगे और इसका ले जाके यहाँ पर जी-, जीरो से नौ में गुणा करोगे तो क्या हो जाएगा, जीरो और गुणे सात करोगे बच्चे, तो यानी इसके दहाई का अंक क्या हो जाएगा जरा बताओ, बस बात खत्म। इसके दहाई का अंक शून्य हो जाएगा। देखो फिर दूसरा सवाल लेता हूं, सवालों पे प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपको ये चीजें आसान लगेंगी। मैं ये वाला तीन वाला हटाता हूं, समझ गए होगे आप लोग। देखो मान लो मुझे सवाल मिल गया सात का पावर कुछ भी ले लो, तुम्हारे ऊपर है, 102 मिल गया। मैं दहाई का अंक क्या होगा ये आपसे सवाल में पूछा गया। आप हमको बताओ भाई साहब, सात का पावर क्या करोगे? चार, चार दुना आठ, दो बचा चार पचे बीस, और शेषफल दो बच गए इधर लिख देते हैं। ये बताओ चौबीस सौ एक हो गया बच्चे, कितना हो गया? चौबीस सौ एक हो गया, पावर पच्चीस गुणा उनचास। आप यहां से एक और इस जीरो का गुणा पांच में करोगे तो जीरो, और यहां फोर्टी नाइन से मल्टीप्लाई तो हो गया बच्चा forty nine into forty nine. तो बताओ दहाई का अंक क्या हो गया, चार हो गया कि नहीं हो गया? अरे हाँ या ना, सही बात है। प्रैक्टिस कर लो, देख लो, इसको करा दिया, इसको करा दिया, कुछ भी करना चाहो सात के पावर में आप करो। अब हम चर्चा करेंगे बच्चे अलग से नौ के पावर की। नौ के पावर का नियम भी मैंने आपको बताया कि अगर नौ का पावर एक है बच्चे तो नौ आता है, लेकिन नौ का पावर दो है तो कितना आता है, इक्यासी आता है। देखो सिंपल है, इसलिए मैं एक सीधे से बता रहा हूं कि जीरो, एक, तीन, सात, नौ में एक आता है, इसलिए एक का नियम से मैं संबंधित सबको बता दे रहा हूं, ठीक है। फिर दो, चार और आठ बता दूंगा, पांच का मैंने उस दिन ही बता दिया था, बेसिक सा है। और फिर एक ही बचेगा, वह क्या रहेगा, छह का। तो छह तो आप चाहे दो और तीन से बता लो, दो और तीन से बना लोगे, या छब्बीस है तो तेरह और दो से बना लोगे, ठीक है। तो ये सब चीजें आपके पास होनी चाहिए। तेरह और दो का मतलब तीन और दो आएगा, ठीक है। आप समझिएगा, देखिए जैसे मैं मान लो नौ का पावर क्वेश्चन ले लेता हूं, समझिएगा। नौ का पावर यदि मैं आपसे कहूं सवाल में एक सौ दो है, नौ का पावर सवाल में एक सौ दो है, में दहाई का अंक, में दहाई का अंक, दहाई का अंक ज्ञात कीजिए।
आप हमको, आप हमको बताइए, आप हमको बताइए कि नौ के पावर दो में इससे भाग दोगे इक्यावन बार जाएगा। आप हमको पता है बच्चे नौ का पावर दो होता है इक्यासी, यानी सवाल एक वाला बन गया, एक में तो एक ही आएगा, लेकिन इस आठ का किसमें मल्टीपल होगा, दूसरे कलर से रहता हूं, इस आठ का किसमें मल्टीपल होगा, एक में होगा। तो कितना हो गया बच्चे, आठ एक का आठ, तो यूनिट डिजिट तो एक हो गई, लेकिन दहाई का अंक कितना हो गया बच्चे, आठ हो गया। उम्मीद करता हूं ये बात आपको समझ में आई होगी। अब भाई कुछ लोगों का कहना ये है कि चलिए ठीक है, अगर सर ऐसा है तो ऐसा भी कर लेते हैं कुछ, अगर नौ का पावर इधर कुछ भी रहे उससे नहीं मतलब है, नौ का पावर ए हो तो क्या करेंगे, कुछ नहीं करना है, पहले चार से पहला दो से भाग देंगे, पहले नौ का स्क्वायर करेंगे, भाग देंगे, दो सते चौदह, दो अट्ठे सोलह, एक, दो छक बारह, एक, दो छक बारह, कट गया, कट गया। अब आप हमको बताइए, यह बच्चा तो हो गया इक्यासी, कितना हो गया इक्यासी का पावर आठ सौ छाछठ हो गया। अब भाई यह एक हो गया, यह आठ छक अड़तालीस हो गया, आठ छक अड़तालीस, अड़तालीस में क्या आएगा बच्चे, आठ आ जाएगा। तो बताओ दहाई का अंक कितना हो गया, आठ हो गया क्या। तो उम्मीद करता हूं बच्चे कि आपको इन बातों को समझ में आया होगा कि आप किसी सवाल को कैसे तुरंत करोगे। पहले नियम क्या-क्या हो गए उसकी चर्चा एक बार मैं आपसे करता हूं। देखिए <clears throat> नियम आपका हो गया जीरो का, आपको पता है, ठीक है, एक का ये भी आपको पता है, तीन का ये भी आपको पता है, सात का ये भी आपको एक में बनाना है, नौ का ये भी आपको एक में बनाना है। यानी एक बनाने में मुझे मान लो 21 का पावर 142 है और दहाई का अंक निकालना है, भाई लिख देता हूं इसको, दहाई का अंक निकालना है। आप बताओ बच्चे एक हो गया, और दो दूना चार हो गया, तो दहाई का अंक हो गया इकतालीस। आप हमको जरा बता दो, मुझे सर तीन का निकालना है तो तीन वाली मैं कंडीशन जो है पावर चार में बनती है, तो मैंने कह दिया कि तीन का पावर अगर बानवे है में दहाई का अंक, तो आप कहें तीन का पावर चार और चार से इसमें भाग दीजिए तो चार दूना आठ, एक चार तीन बारह तेईस चौका बानवे, तो यहाँ भी बचा इक्यासी, भाई तीन का पावर इक्यासी ही, तो इक्यासी का पावर कितना हो गया तेईस। तो आप बताओ जब इक्यासी का पावर तेईस किए तो एक के लिए बच्चे एक लिख दिए और आठ त्रिक क्या कर दिए चौबीस, इकतालीस हो गया। अब मैंने कहा कि सात का पावर में, सात का पावर मैंने लिया, मान लो कुछ भी ले लिया, सात का पावर सतहत्तर ले लिया, मैं दहाई का अंक निकालना है तो मैंने क्या किया, सात का पावर, सात का पावर चार, चार से भाग दोगे उन्नीस चौक छिहत्तर हो जाएगा और दो बार बच जाएगा। तो शायद इसको मैंने समझा दिया था। तो यहाँ चौबीस सौ एक हो जाएगा और गुणे उनचास हो जाएगा। चौबीस सौ एक का पावर कितना हो जाएगा उन्नीस, एक आ जाएगा, जीरो का नौ में करोगे तो जीरो आ जाएगा, गुणे फोर नाइन हो जाएगा। तो बताओ दहाई का अंक कितना हो गया फोर। अब इसी तरीके से मैंने एक सवाल नौ का लिया, नौ का पावर कुछ भी ले लो, नौ का पावर मैंने चलो एक सौ तीन ले लिया, तो दो ही से भाग देना है, तो नौ का स्क्वायर का पावर दो पचे दस और दो पचे दस, दो एक का दो, एक बच गया, तो गुणे नौ का पावर एक हो गया। आप हमको बताओ इक्यासी का पावर इक्यावन हो गया और गुणे कितना हो गया नौ हो गया। तो आप हमको बताओ एक तो एक ही रहा बच्चे, और यह आठ एक का आठ हो गया और गुणे कितना हो गया नौ, तो नौ और नौ अठे बहत्तर की दो, तो टेंथ डिजिट कितनी हो गई, टेंथ डिजिट हो गई दो। आप हमको बताओ क्या इन बातों को आप समझ पाए क्या कि जीरो एक तीन सात नौ किस कैसे कंडीशन में फॉलो करते। अब यह मत सोचना कि जो साइक्लिसिटी तीन की होती है वही तेरह की भी हो, जो तीन की होती है वही तेरह की होगी, ऐसा नहीं है। आप उसको निकालेंगे इस विधि से तो पता चलेगा, ठीक है, कि हम कैसे कैसे लगाते हैं। देख बार एक बार मैंने पूरा ये कितने सवालों को जीरो का मैटर और उसके बाद बच्चे किसका एक का, उसके बाद तीन का, उसके बाद सात का, उसके बाद नौ का, यानी एक दो तीन चार और पांच संख्याओं की बात हो गई।
पाँच संख्याओं की बात मैं आपसे कर चुका हूँ, मेरे पास बचा पाँच संख्या है, जिसमें एक संख्या आपको पता ही है कि पाँच वाली, पाँच वाली पे चर्चा करता हूँ। पाँच वाले पे तो आपको पता ही है कि पाँच का स्क्वायर पच्चीस होता है, तो ये क्या होगा, दो होगा। तो इसको तो आप इसे दिमाग में रख सकते हो कि टेंथ डिजिट यानी दहाई का अंक जो होगा, दहाई का अंक वो क्या होगा, दो होगा। अगर मैं पाँच का क्यूब करूँ तो 125 बनता है बच्चे, यहाँ पे भी दहाई का डिजिट क्या होगा, दो होगा। पाँच का पावर चार करूँ तो जो भी 625 बनेगा, यहाँ भी दहाई का अंक क्या होगा, दो होगा। यानी पाँच में दहाई का अंक दो होगा। अब ऐसा मत करना पंद्रह में भी दहाई का अंक दो होगा, क्यों कि पाँच पंद्रह देखा, अब कहे कि यहाँ भी होगा सर, अरे नहीं भाई, इसका गुणनखंड होता है तीन में और पाँच में, तो पाँच वाला अलग लगाओगे और तीन वाला अलग लगाओगे। क्लियर है? इस चीज को दिमाग में रखना। अभी तक आपने जो किया वो गुणनखंडों में नहीं था, वैसे गुणनखंड भी करते तब भी आता उसका, ठीक है। अब जैसे अब इसके बाद चाहे जो आप ले लो, लास्ट में, लास्ट में दो ही अंक आएँगे, इकाई तो आप जानते हो पाँच ही रहता है, दहाई यहाँ से क्या आता है, दो आता है। चाहे छह पावर ले लो तब भी बच्चे यहाँ पर क्या आता है, इकाई तो सेम आएगा लेकिन दहाई सेम भी आएगा, यहाँ पे दो ही आएगा। चाहे जितनी भी घात आप ले लो, तो पाँच का नियम बच्चे आपको समझ में आया कि कुछ भी नहीं देखना है, केवल पाँच के नियम में हमें ये पता होना चाहिए कि हमारा जो टेंथ डिजिट है अगर पाँच इकलौता है तो वहां पर कितने आने चाहिए, तो दो आने चाहिए। तो क्या कंफर्मेशन हुआ इस बात का कि पाँच में सदैव दहाई का अंक पाँच में, मैं क्या कर रहा हूं, वलनी पाँच में, पंद्रह में नहीं, पाँच में दहाई का अंक दो होता है, दहाई का अंक दो। आप कितने कंडीशन को मैं आपको बता चुका, छह कंडीशन को मैं आपको बता चुका बच्चे। कौन कौन सा कंडीशन, पहला कंडीशन देखो जीरो, दूसरा एक, तीन, सात, नौ, पांच। इतनी चर्चा मैं आपसे कर चुका। अब मैं बात करूँगा दो चार और आठ की। किसकी बात करूँगा? दो, चार और आठ की। जब इतनी बात हम कर लेंगे तो छह तो आसान हो गया ना। छह किसमें आएगा? दो और तीन में आएगा। तो भाई तीन तो हमें पता चल गया है कि तीन के डिजिट को हमको चार से बना के एक में बना लेना है। केवल हमको अगर दो की डिजिट पता चल जाएगी तो हम किसी भी सवाल को तुरंत कर लेंगे। उसके बाद हम चार छह दस सवाल करने का प्रयास करेंगे। पहले पूरा बेसिक जानने का प्रयास करेंगे कि क्या क्या बन सकता है, कैसे बन सकता है, उसके बाद हम सवालों को जानने का भी प्रयास करेंगे। ठीक है, चलिए जैसे देखिए दो का नियम, किसका नियम? दो का नियम। अब ध्यान समझिए, दो के नियम में दो बात याद रख लीजिएगा। यदि दो का पावर दस है, दो का पावर दस है, दो का पावर दस होता है एक हजार चौबीस, एक हजार चौबीस। यदि यह सम संख्या हो, ये विषम होगी ना एक, और अगर यही दो का पावर दस की घात में दो कर दूँ तो एक बार एक हजार चौबीस का स्क्वायर हो जाएगा तो चौबीस चौबीस हम पांच सौ छिहत्तर होता है, यानी लास्ट में छिहत्तर बचेगा। क्या मैं कहना चाह रहा हूं समझ पाए? देखिए, यानी यदि दो का पावर दस बनाओगे और यदि ऑड संख्या होगी, क्या होगी? ऑड माने विषम, क्या संख्या होगी? विषम, तब तो उसकी जगह आ जाएगा टू फोर। क्या आ जाएगा? टू फोर। अगर बात सम संख्या की होगी टू पावर टेन, और यहां पर बात यदि सम संख्या की होगी यानी इवन नंबर का होगा, तो यहां पर कंडीशन क्या आ जाएगी बच्चे? यहां पर आ जाएगी सेवेंटी सिक्स। क्या आ जाएगा? सेवेंटी। इस बात को याद रखना है। अब मुख्य बातें ये है दो के नियम की मुख्य बातें।
देखो क्या हुआ, यानी तो यहाँ से दो बातें निकल कर आ गई कि दो का पावर दस तो सर सदैव चौबीस ही होगा, दो का पावर दस क्या होगा, चौबीस होगा। लेकिन अगर मैं दो का पावर बीस कर दूँ तो क्या होगा, सेवेंटी सिक्स होगा। यहाँ देखो, अगर ये दस से दो से मैं गुणा भी कर दूँ तो दो का पावर बीस हो जाएगा, तो दो का पावर बीस भी क्या होगा, दो का पावर बीस, दो का पावर बीस, तो दो का पावर बीस कितना हो जाता, सेवेंटी सिक्स, और दो का पावर दस भी हो जाता सेवेंटी सिक्स। बोलो कर पाओगे? सवालों में लेके हम अभी इसको समझाएँगे। सवाल मैंने लिए हैं, कुछ सवाल है जैसे दो का पावर, दो का पावर पाँच सौ इकतालीस में दहाई का अंक बताओ। दो का पावर पाँच सौ इकतालीस में, जैसे मैं एक सवाल ले रहा हूं, दो का पावर पाँच सौ इकतालीस में दहाई का अंक, तो आप क्या करोगे, दो का पावर या तो दस बना लो या तो बीस बना लो, तो मैं बीस बना लेता हूं क्योंकि यहां से भी तो हो जाएगा। दो का पावर बीस कर लिए तो सत्ताईस दूना चौवन होता है ना, तो सत्ताईस बार जाएगा और एक दो बच जाएगा शायद। भाई ये पाँच सौ चालीस हो गया और ये एक इकतालीस हो गया, तो दो पावर बीस जो है, दो पावर बीस, इसको बच्चे क्या लिखते हैं हम, छिहत्तर लिखते हैं। कितना लिखते हैं, छिहत्तर। हाँ, छिहत्तर का पावर क्या करेंगे, सत्ताईस, और गुणा क्या कर देंगे, दो। तो बोलो यही तो बात है, दो का पावर, अब इधर मैं लिख देता हूं इसको, यानी ये छिहत्तर ही हो गया पूरा। अब ध्यान देना बच्चे <coughs> कि अगर यह वाला क्या है, विषम है, क्या है, विषम है, तो बात आपकी क्या आएगी, सेवेंटी सिक्स ही आएगी। तो कुछ जरूरत, अरे भाई यहां लिखा हूं देखो, नहीं पूरा पूरा कट गया है ना, ये पूरा पूरा कट गया है, तो सेवेंटी सिक्स हो जाएगा सम वाला, और जो बच गया सम वाला, हाँ, ये देखिए जो पूरा पूरा बच गया वो 76 हो गया, और 76 का इंटू किससे करेंगे, टू से करेंगे। क्यों बच्चे देखो, क्योंकि सम संख्या वाला तो छिहत्तर आता है और विषम संख्या वाला क्या आता है, चौबीस आता है। तो यहाँ देखो जो पूर्ण रूप से कट जाएगा वो समय संख्या ना, यानी 540 तो सम है बच्चे, 540 क्या है, सम है, तो उसकी वैल्यू आ गई छिहत्तर, और ये दो था तो छिहत्तर दूना एक सौ बावन, यानी पांच और दो आ जाएगा, तो इसका क्या हो जाएगा, पांच। बोल देखो मैंने समझाने का क्या प्रयास किया, सबको एक तरह से फिर से लिख के समझाता हूं क्योंकि थोड़ा सा कठिन हो सकता है, लेकिन अगर लगातार इसको देखते रह गए तो एक दो बार में तो कंफर्म हो जाएगा ये क्या होने वाला है। ठीक बच्चे, देखो मैं एक बार फिर से शुरुआत आपको करके इसकी समझाता हूं एक एक चीजों को, क्योंकि आपको भूल जाएगा जल्दी नहीं जानेंगे तो। देखो आपको मैं तीन क्राइटेरिया बनाता हूं, एक, दो और तीन, ठीक है। इस पे आपको मैं क्या बनाता हूं ध्यान समझिए कि अगर जीरो का स्क्वायर है भाई तो कोई दिक्कत नहीं, एक का भी है, एक का भी कोई नियम है तो आपको कोई दिक्कत नहीं, ये निकालना है हमको। तीन का नियम है, इसको भी आपको दहाई निकालना है। सात का नियम है, इसको भी आपको दहाई निकालना है। नौ का नियम है, इसको भी आपको दहाई निकालना है। और यह तीनों नियम यह एक ही से बनते हैं, एक मुख्य है, एक क्या है बच्चे, मुख्य है, और इससे ही ये तीन नियम बनते हैं। तो आप यहां लिख सकते हैं कि तीन का पावर चार, सात का पावर चार व नौ का स्क्वायर एक बनाता है, एक बनाता है। अतः घात, अतः घात यही बनाकर, यही बनाकर एक का नियम बताएंगे, एक का नियम बताएंगे, एक का नियम बताएंगे, ठीक है। ये वाली बात हो गई, क्लियर हो गया। अब बात मैं क्या कर रहा हूं, अब मैंने बात किया दो का। दो में क्या मैंने पढ़ा बच्चे कि दो का पावर दस अगर विषम है, यदि विषम है तो ट्वेंटी फोर होगा दहाई का अंक। अगर दो का पावर दस यदि सम संख्या है तो ये बच्चे कितना होगा? सेवेंटी सिक्स होगा। और सेवेंटी सिक्स होने का मतलब कि दहाई का अंक जो है सात होगा। और यदि इसी बात को मैं दो का पावर बीस करूं और कोई पावर सम में बना है, यानी भाई दस का दो कर देता हूं ना, तो दो का पावर बीस अगर ये सम ही है, अरे भाई दस दूना बीस सम ही होगा, ये भी कितना होगा? सेवेंटी सिक्स होगा, सेवेंटी सिक्स होगा ना। ये सम ही बात है क्योंकि बीस से मल्टीपल है। आप ध्यान समझिए, ये तो दो का नियम हो गया बच्चे। तो मैंने कितने का पढ़ लिया जरा देखो, जीरो का नियम पढ़ा, एक का नियम पढ़ा, तीन का नियम, सात का नियम, नौ का नियम। उम्मीद करता हूं एकदम कंफर्म हो गया होगा। और दो का पावर दस, दो का पावर दस, ये भी एकदम कंफर्म हो गया होगा। और फिर इसके बाद हमने क्या पढ़ा बच्चे, पांच का पढ़ लिया कि पांच में चाहे जो भी घात बने, पांच में चाहे जो भी घात बने, पांच में चाहे जो भी घात बने, यहां पर तो इकाई और दहाई, इकाई और दहाई क्या होंगे? पांच, दो, दो, दो और दो। तो बोलो जीरो का हो गया, एक का हो गया, तीन का हो गया, सात का हो गया, नौ का हो गया, दो का हो गया। अब हम दो से ही किसका बनाएंगे? चार का। ध्यान देना बच्चे, क्या यदि चार आ गया, यदि क्या आ गया चार, तो क्या मैं इसे दो का स्क्वायर लिख सकता हूं क्या? जरा बताओ। अगर क्या आठ आ गया तो क्या मैं इसे दो का क्यूब लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं? जरा बताओ, एकदम आराम से लिख सकता हूं। जैसे समझो यदि मुझे सवाल में चार का पावर, चार का पावर कुछ भी दे दिया, मान लो बीस दे दिया, तीस दे दिया, अठारह दे, अठारह दे दिया मान लो, में दहाई का अंक क्या होगा? दहाई का अंक ज्ञात कीजिए। आप हमको बताओ बच्चे, क्या इसे मैं दो का स्क्वायर लिखने में सक्षम हूं? और ये अट्ठारह बार है, तो क्या बताओ इसे दो का पावर छत्तीस भी लिख सकता हूं क्या? तो कन्वर्ट मैंने कर लिया। अब मैं दो का पावर दस कर लो, जरूरत पड़े दो का पावर बीस कर लो, तो दो का पावर बीस तो कर नहीं पाओगे कि कर लोगे? नहीं कर पाओगे, क्योंकि दो का पावर बीस कर लोगे तो कितना कर लोगे आराम से, बीस इक्का बीस, बीस दूना चालीस ज्यादा होता ना। तो चलो यहाँ हो गया दो का पावर दस और दस तिहाई तीस, तो दो का पावर छह बाहर आ गया। आप आप हमको बताओ दो का पावर दस तो वही होता है क्या, चौबीस, चौबीस में विषम हो तो विषम में तो दहाई का अंक यही हो गया, यानी चौबीस हो जाएगा। यहाँ तो हो गया ट्वेंटी फोर, यहाँ पर दो का पावर छ, दो का पावर पांच बत्तीस होता है, दो का पावर छह कितना हो जाएगा बच्चा, चौसठ हो जाएगा। तो चौसठ और गुणे चौबीस कर लोगे तो तुम्हारे दहाई का अंक निकल जाएगा। ठीक है, तो चौसठ गुणे चौबीस करके दहाई निकाल सकते हो। इसका भी गुणा करने का नियम मैं बताऊंगा बाद में, अभी आपको बस सीखना है। बोलो कर पाए? अरे भाई चौबीस साठ चौबीस में कर लो एक सौ चौवालीस, तो चौदह सौ चालीस हो गया, चौबीस चौका छियानवे हो गया, तो छह और नौ चार तेरह, चलो मैं लिख दिया भाई तीन हो गया, परेशान हो तो ठीक है। अरे भाई चौबीस छक्का कितना होता है, एक सौ चौवालीस होता है, चौदह सौ चालीस तो ये हो गया, और चौबीस चौका छियानवे हो गया, तो नौ चार तेरह, तो यानी दहाई का अंक कितना हो गया, तीन हो गया। दहाई का अंक कितना हो गया बच्चे, तीन हो गया। देखो आप निकाल पाए कि नहीं निकाल पाए, जरा देखो आप इस बात को कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो, मैं क्या लिख रहा हूं, कुछ बातें समझ में आ रही है कि अगर आठ का भी मुझे बनाना होता, मान लो आठ का पावर कुछ मिल जाए, यदि मैं मान लेता हूं आठ का पावर मुझे कुछ मिल जाए, तो क्या मैं आठ का नहीं बना लूंगा? बना लूंगा। क्यों बना लूंगा भाई, दो की घात तीन कर लूंगा, तीन से इसमें भाग दे दूंगा, हाँ गुणा कर लूंगा, अठारह तिहाई चौवन हो जाएगा। जैसे बोलो ये एक जगह मैंने जो समझाया ये बातें आप नोट डाउन कर सकते हो आराम से, ठीक है। चलिए जैसे मैं मान लो अगर इसी बात को इस तरीके से आपसे कह दूं कि आठ का पावर कुछ भी ले लेता हूं यार, उससे मुझे मतलब नहीं है, सत्ताईस में दहाई का अंक, दहाई का अंक ज्ञात कीजिए, दहाई का अंक ज्ञात कीजिए।
अब देखिए आठ में बच्चे, आठ में तो दो की घात कितनी है? तीन है। और यहाँ पर पावर कितनी है? सत्ताईस है। सत्ताईस तो यहाँ होता है इक्यासी, तो दो का पावर बन गया क्या? इक्यासी। आप बीस बना सकते हो कि नहीं बना सकते हो? बोलो। तो दो का पावर बीस, बीस चौक अस्सी और एक बच गया। आप बताओ इसकी वैल्यू सेवेंटी सिक्स, इसकी वैल्यू कितनी बच्चे? सेवेंटी सिक्स एन टू, इसकी वैल्यू दो। आप बताओ क्या वन फिफ्टी टू पाए क्या? तो क्या पाया आपने? दहाई का अंक टेंथ डिजिट पे आपने इसको आंसर पा लिया। ये आसान सा तरीका है बच्चे, बोलो। अब हम कुछ सवालों को लेंगे और दन दन आपसे कराने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो मैंने बेसिक बता दिया, अब आपको केवल सवाल मैं लेता चल रहा हूं, आप करते चलिए बच्चे। कई सवाल मैंने लिए हैं आपको। छह का नियम आप समझ ही गए हो, नहीं समझ पाए तो एक सवाल से ही शुरुआत कर लेता हूं छह के नियम को। क्वेश्चन नंबर एक, इक्कीस का पावर तेईस, इक्कीस का पावर तेईस में दहाई का अंक होगा, दहाई का अंक होगा। इक्कीस के पावर तेईस में दहाई का अंक होगा, ठीक है। चलिए बताइए, एक दो तिहाई छह, आंसर बच्चा कितना? क्वेश्चन नंबर सत्रह सौ इकसठ का पावर चार हजार छह सौ सत्तासी में दहाई का अंक होगा। तो एक और छह सते बयालीस, उत्तर कितना? दो। क्वेश्चन नंबर तीन, एक सौ इक्यावन या इकतीस इक्यावन में पाँच सौ बारह में दहाई का अंक होगा। तो आप कहोगे एक और पांच दूना दस, जीरो। बोले कर लिए, जीरो में तो कोई दिक्कत नहीं है। तीन में आ जाओ, तीन का पावर चौवालीस, तीन का पावर चौवालीस में दहाई का अंक होगा। तीन के पावर चौवालीस में दहाई का अंक होगा। आप क्या करोगे? तीन का नियम आप जान ही गए हो, तीन का नियम आपको पता चल गया है क्या कि तीन का पावर चार करने पर एक मिलता है, तो ग्यारह चला गया, तो इक्यासी का पावर कितना चला गया? ग्यारह, तो यह आ गया एक और यह आ गया आठ, तो बताओ कितना हो गया? इक्यासी हो गया क्या? दूसरा पांचवा क्वेश्चन देखिए, तीन का पावर बासठ मैंने ले लिया, तीन का पावर बासठ में दहाई का अंक होगा, तीन के पावर बासठ में दहाई का अंक होगा, तो तीन की घात आप चार ले लीजिए, पंद्रह बार बच्चे जाएगी, पंद्रह चौका साठ और दो बच जाएगा, तो यहाँ से एक आ गया इक्यासी, इक्यासी का पावर पंद्रह और गुणे तीन त्रिक का नौ, तो पहले का एक हो जाएगा, अब आठ पचे चालीस, तो जीरो से मतलब है केवल हमको दहाई से, तो जीरो नौ, तो दहाई का अंक कितना हो गया? जीरो। चलिए हमने लिया सात का पावर, हमने लिया क्वेश्चन नंबर सात या छह होगा, क्या लिया? सात का पावर चौवन में दहाई का अंक होगा। तो आप हमको बताओ सात का पावर चार, तो चार से भाग दोगे तो कितनी बार जाएगा? तेरह चौका बावन और सात दो बार जाएगा ये वाला, ये हो गया बच्चे चौबीस सौ एक, चौबीस सौ एक का पावर तेरह और ये फोर्टी नाइन। आप यहाँ से करोगे एक और जीरो से तीन में जीरो गुणे फोर्टी नाइन, तो आ गया फोर्टी नाइन, तो क्या हो गया? फोर हो गया। क्लियर हो गया? चलिए क्वेश्चन नंबर, उम्मीद करता हूँ ये बातें सब आपको समझ में आ रही होंगी। क्वेश्चन नंबर आठ ले लेता हूँ। क्वेश्चन नंबर आठ था कि <clears throat> उनहत्तर का पावर दो सौ चार, उनहत्तर का पावर दो सौ चार में यूनिट डिजिट क्या होगा? तो भाई नौ के स्क्वायर में आता है, तो उनहत्तर का स्क्वायर और पावर स्क्वायर करेंगे ना, उनहत्तर का स्क्वायर पावर एक सौ दो हो जाएगा, ये एक सौ दो हो जाएगा, तो उनहत्तर गुणे उनहत्तर। अच्छा, इसको एक चीज मैं बता देता हूँ बच्चे, थोड़ा सा नियम यहाँ और जान लो, ये पचास से कितना अधिक है? उन्नीस। तो उन्नीस का जो स्क्वायर होगा वही आएगा, तो उन्नीस का स्क्वायर होता है तीन सौ इकसठ। इसकी चर्चा मैं एक अलग क्लास में लूंगा, कल वाली क्लास में मैं इसी पे चर्चा कैलकुलेशन पे करूंगा इसके। तो अभी आप परेशान मत होइए, जिनको स्क्वायर निकालने आता हो निकाल सकता है, ठीक है, जिसको नहीं आता है वो ध्यान दिमाग में रखेगा, कल मैं इस पर थोड़ी सी चर्चा आपसे करूंगा। बस यहाँ जान लो पचास से ज्यादा कितना, उन्नीस ज्यादा है, पचास से उन्नीस ज्यादा है तो उन्नीस का स्क्वायर होता है तीन सौ इकसठ, तो इसका भी लास्ट डिजिट कितना होगा, इकसठ होगा बच्चे, लास्ट डिजिट कितना होगा, इकसठ होगा। अब इकसठ आप पा गए एक, अब एक हो गया और छह दूना बारह, तो उत्तर कितना हो गया बदला इक्कीस, ठीक है, ये हो गई। अब एक सवाल मैं और ले लिया, मान लीजिए पंद्रह के पावर तिहत्तर में, पंद्रह का पावर पंद्रह का पावर तिहत्तर में दहाई का अंक ज्ञात कीजिए। पंद्रह के पावर तिहत्तर में, तो आपको मैंने बताया था ये पांच का तिहत्तर और एक गुणे तीन का तिहत्तर, सही बात है। तो भाई साहब पांच का लगाओगे तो दहाई कितना मिलेगा, पच्चीस, यानी पच्चीस मिल गया, यानी दो मिल गया, दहाई यहाँ क्या मिल गया, दो, यही तो मिलता है गुणा। तिहत्तर में लगाओगे तीन पावर चार, अठारह चौक बहत्तर और गुणा तीन की पावर एक, यही ना, ये तो हो गया पच्चीस और ये हो गया इक्यासी का पावर अट्ठारह गुणा तीन, इसको कर लोगे तो पच्चीस दिया पचहत्तर हो जाएगा, और यहां से करोगे तो एक और आठ अट्ठे चौसठ की चार कर लोगे। क्लियर हो गया, यही तो करना था। तो आप गुणा कर सकते हो भाई, इकतालीस पचे, पहले तो पांच आएगा, इकतालीस पंजे होता है दो सौ पाँच, इकतालीस पचे दो सौ पाँच, तो हाथ में आया कितना बीस, और इकतालीस सत्ते तो लास्ट में सात ही आएगा, लास्ट में कितना आएगा, सात आएगा ना, तो सात हो गया क्या दहाई का। भाई इकतालीस सत्ते करोगे तो सात आएगा, तो इसमें जोड़ोगे ही सात, तो ये आ जाएगा सात वाले में तो पचहत्तर हो गया, यानी इसका दहाई का अंक क्या आ जाएगा सात, दहाई का अंक सात हो गया। क्लियर हो गया। चलो।
चलिए छब्बीस या सोलह का पावर अट्ठारह, सोलह लेके छब्बीस लेता हूं मैं, क्या लेता हूं, छब्बीस का पावर मैं चौवालीस लेता हूं। में दहाई का अंक क्या होगा निकाल सकते हो, क्यों? क्योंकि दो का पावर चौवालीस और गुणे तेरह का पावर चौवालीस हो जाएगा। तो ये तीन का नियम हो गया और एक इसका हो गया दो का। तो दो का पावर बीस, बीस दूना चालीस और चालीस और चार चौवालीस इक्कीस हो जाएगा, चार हो जाएगा। ये वाली बात कितनी घात बच गई, बीस दूना चालीस चार चौवालीस गुणा ती, तीन है तो तेरह का पावर कितना ले लोगे, चार। तेरह का पावर कितना ले लोगे, चार, और चार से जब इसमें भाग दोगे तो कितना हो गया, ग्यारह। ठीक बच्चे, ये तो वही बात मैंने बताया कैलकुलेशन में। तो तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर होता है और एक सौ उनहत्तर उनहत्तर किससे अधिक है, पचास से उन्नीस अधिक है, उन्नीस में इकसठ आता है, आप इसको लिख लोगे इकसठ और गुणा ये दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह और ये आएगा सेवेंटी सिक्स। तो इसका गुणा जब करोगे बच्चे तो आएगा सेवेंटी सिक्स, यानी सात का क्या आ जाएगा। अच्छा, अब देखिए बात समझा देता हूँ यहाँ पे, कुछ लोगों को ये बातें नहीं समझ में आई होगी कि सर आप कैसे निकाल दे रहे हैं इसको, तो ध्यान देना। ये तेरह का पावर चार है, यानी तेरह गुणा तेरह यानी कितना है एक सौ उनहत्तर, कितना है एक सौ उनहत्तर। तो ये भाई हमको तो यही लेना है, तो उनहत्तर पचास से कितना अधिक है, पचास से उन्नीस अधिक है उनहत्तर। तो जो इसका स्क्वायर आएगा वह इसका भी स्क्वायर आएगा। उन्नीस का स्क्वायर होता है बच्चे थ्री सिक्सटी वन, तो ये मैंने क्या ले लिया, सिक्सटी वन ले लिया। तो यहाँ पर मैंने सिक्सटी वन कैसे लिया, ये बात समझ में आई? जैसे देखो आप क्या करते हो, ध्यान से देखना, जैसे दो का पावर करते हो ना, दो का पावर क्या आता है चार। अब देखो पचास में दो घटा दो या दो जोड़ दो, उसका भी मान चार ही आएगा यूनिट डिजिट। देखो अड़तालीस है, अगर अड़तालीस का भी स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा जीरो चार, और अगर दो जोड़ भी दिए बच्चे तो बावन हो गया तो जीरो चार। ऐसे ही अगर सौ में से दो घटा दोगे अट्ठानबे और सौ में दो जोड़ दोगे, सौ में दो घट, घटा दिए मान लो अट्ठानबे, तो अट्ठानबे का स्क्वायर भी लास्ट में क्या देगा जीरो चार देगा। और सौ में दो जोड़ दोगे तो सौ में दो जोड़ दोगे तो एक सौ दो, और एक सौ दो का भी स्क्वायर बच्चे क्या देगा जीरो चार देगा। ऐसे डेढ़ सौ के भी साथ है, डेढ़ सौ में जब दो घटा दोगे मतलब एक सौ पचास में से दो घटाओगे एक सौ अड़तालीस, 148 में स्क्वायर करोगे तब भी लास्ट डिजिट जीरो चार आएगा, और 150 में भी जो है जोड़ दोगे दो तो एक सौ बावन भी जीरो चार आएगा। ऐसे ही 200 में जब दो जोड़ दोगे या 200 में दो दो घटा दोगे तो 198 का भी स्क्वायर करोगे बच्चे तो लास्ट के दो डिजिट कितने आएंगे, और अगर 200 में 202 जोड़ दोगे तो भी कितने आ जाएंगे, जीरो चार आ जाएंगे। ऐसे अढ़ाई सौ तीन सौ ऐसे करते चले जाओगे, सब में आएगा। अब बात करते हैं तीन की। देखो जब मैं तीन की बात करता हूं तो तीन में क्या आता है, जीरो और नौ आता है, जीरो और नौ आता है। तो अब आप चाहे पचास में तीन घटा दो, सैतालीस, सैतालीस का भी वर्ग करोगे तो जीरो नौ आएगा, और पचास में तीन जोड़ दोगे तब भी कितना आएगा, जीरो नौ आएगा। सौ में तीन घटाओगे तब भी बच्चे सत्तानवे का स्क्वायर करोगे तब भी जीरो नौ आएगा, और सौ में तीन जोड़ दोगे एक सौ तीन आएगा तब भी जीरो नौ आएगा। तो यही काम मैं वहां कर रहा था कि पचास से कितना अधिक है, तो पचास से वो उन्नीस अधिक था, तो उन्नीस का जब मैं स्क्वायर कर रहा था तो उन्नीस के स्क्वायर में भी मुझे तीन सौ इकसठ आता है और इकसठ में छह आता है। क्लियर हो गया। अब मुझे सौ में, अब मैं डेढ़ सौ में तीन घटा दूं तो एक सौ सैंतालीस होगा, एक सौ सैंतालीस का भी स्क्वायर करूंगा तो जीरो नौ आएगा, और एक सौ तीन जोड़ दूं, एक सौ तिरपन भी करूं तब भी मेरे पास क्या आएंगे, जीरो नौ आएंगे। तो ये प्रक्रम है किसका किसका, देखो पचास से, ये बहुत स्क्वायर कैलकुलेशन थोड़ा फास्ट रहता है। पचास, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, दो सौ पचास, तीन सौ, ये सब चीजें हैं बच्चे। चाहे इतना प्लस इतना माइनस, चाहे जो करो प्लस और चाहे जितना माइनस, वह वही का स्क्वायर बताएगा, वह उसी का स्क्वायर बताएगा जो उसके प्लस में आप करते हो। जैसे मैंने मान लो यहां पे दो को प्लस कर दिया, किसको प्लस कर दिया, दो को, तो ये हो गया बच्चे बावन। अब बावन के स्क्वायर में दहाई का अंक निकालना हो तो क्यों निकालोगे भाई, हम जानते हैं अंतिम के जीरो और चार होंगे क्योंकि दो का स्क्वायर भी चार है। अब पचास में मैं आठ जोड़ रहा हूं, पचास में क्या जोड़ रहा हूं, आठ जोड़ रहा हूं, मेरे पास क्या आया अट्ठावन। तो मुझे पता है आठ के स्क्वायर में बच्चे कितने आते हैं, सिक्स फोर, तो लास्ट के डिजिट में क्या आएगा, सिक्स फोर आएगा। यही मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि अगर मैंने पचास में उनहत्तर के लिए देखो सिक्सटी नाइन के लिए मैंने पचास में कितना जोड़ा था, उन्नीस जोड़ा था, तो जो उन्नीस के स्क्वायर में आएगा लास्ट के डिजिट में, वही उनहत्तर के भी लास्ट डिजिट में वही संख्या आएगी। तो पचास में जोड़कर या घटाकर जिस संख्या का स्क्वायर जो आप जोड़े रहते हो और जो आप घटाए रहते हो, जो उस संख्या का स्क्वायर होता है वही उस होल संख्या का स्क्वायर होता है। यानी उनहत्तर का स्क्वायर भी लास्ट में क्या आएगा, और वहां तेरह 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 था तो इतना ही आ जाएगा।
तो ये छोटी सी बात है, लेकिन बहुत बड़े बड़े प्रश्नों को हल करने में बड़ी आसानी देती है कि ये सीधी सी बात रट लो। दो का स्क्वायर चार, अगर पचास में दो घटा दिया तब भी चार, पचास में दो जोड़ दिया तब भी ज़ीरो चार, सौ में दो जो घटा दिया तब भी ज़ीरो चार, सौ में दो जोड़ दिया तब भी एक सौ अड़तालीस ज़ीरो चार, अगर दो जोड़ दिया तब भी, घटा दिया तब भी, जोड़ दिया तब भी, ठीक है, सौ, दो सौ से। फिर यहाँ तीन में भी वही बात मैंने किया, तीन, पचास में से तीन घटाया सैंतालीस वाले में, तीन जोड़ा सत्ता, तीन घटाया सौ में से सत्तानवे, तीन जोड़ा तो एक सौ तीन, सैंतालीस में जोड़ा तो वही बात, तिरपन में जोड़ा वही बात, दुनिया में वही बात, सब चीज वही करते चले जाओ, एकदम आसान तरीके से आपको सभी चीजें नॉर्मल से समझ में। चलो, तो आज की सभा जो है इन दहाई अंकों पे हम समाप्त करते हैं बच्चे। कल हम पढ़ेंगे अभाज्य संख्या, यही कल बताने वाला था आप लोगों को, यही बात मैं कल बताता, यही बात मैं कल आपको बताने वाला था कि इसको मैं अलग क्लास में लूंगा, लेकिन अब यहाँ स्थिति बन गई सवाल बताने की, तो मैंने इसको आपको बता दिया कि अगर कभी भी आपको कैलकुलेशन कठिन लगे तो आप क्या करो, देखो पचास से जैसे मिल गया मान लो मुझे 180 का एक, मान लो कुछ भी मिल गया, मैं तिहत्तर की बात कर रहा हूं, ठीक है। अब मुझे मिल गया तिहत्तर के स्क्वायर के लास्ट दो डिजिट, कैलकुलेशन में डिजिट अलग अलग आती है तो लास्ट के दो डिजिट। अब आप स्क्वायर करना नहीं जानते हो, हो सकता है ना भी जानते हो, तो फिर गुणा करोगे। क्या करते हो आप लोग, गुणा करते हो तिहत्तर गुणे, तो ये मत करना आप लोग, क्या करना देख लेना बच्चे पचास से कितना अधिक है, पचास से कितना अधिक है या सौ से कितना कम है, तो दोनों तरफ से देखोगे तो हमको लगता है पचास वाला ज्यादा नजदीक है। देखो पचास बीस तेईस है, तो तेईस का स्क्वायर तो आप जानते हो, तेईस का स्क्वायर पांच सौ उनतीस है कि नहीं, तो दो और नौ हो गया, बात हो गई खत्म। ये चीजें आपको कैलकुलेशन में भी बहुत साथ देती है। अंतिम के दो डिजिट को आप देखकर आप पहचान जाते हो कि कितना इसका आंसर आने वाला है, ठीक है। चलो बच्चे, आपको उम्मीद करता हूं ये बातें पूरी की पूरी समझ में आई होंगी। कल हम इसके आगे वाले टॉपिक अभाज्य भाज्य पर आधारित प्रश्न पढ़ेंगे, जो अभी तक हमने नहीं पढ़ाया था, तो उसकी चर्चा मैं कल वाली क्लास में करूंगा और कल वाली क्लास थोड़ी सी और बड़ी हो सकती है। तो ठीक है दोस्तों, धन्यवाद और ध्यान दीजिए अपना।